हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम हिंदी के महत्वपूर्ण वायरल प्रश्नों को देखेंगे जो आपके बोर्ड के एग्जाम में हंड्रेड परसेंटेज जो आज प्रश्न करवाने वाले हैं हूबहू आपके प्रश्न पत्र में आएंगे। फ्रेंड्स, आपके पास अब अंतिम मौका है, अब आप जान लगा दो या जाने दो। फ्रेंड्स, आपको इतना मेहनत करना है कि आप 95 से 97 परसेंटेज तक आप आसानी पूर्वक से ला सकते हैं। फ्रेंड्स, यदि अंतिम समय में आप यदि छः से सात घंटा पढ़ते हैं तो आप हंड्रेड परसेंटेज गारंटी देते हैं कि आप बोर्ड के एग्ज़ाम में नाइन्टी सेवन, नाइन्टी फाइव से नाइन्टी सेवन परसेंटेज लाने से आपको कोई नहीं रोक सकता है। फ्रेंड्स, आज हम उन्हीं प्रश्नों को आपके सामने हल कराएंगे जो आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में हूबहू प्रश्न फंसेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल है कि छायावादोत्तर काल की पत्रिका है, इसमें जिसका ऑप्शन है सरस्वती, हंस, कादम्बिनी, हरिश्चंद्र मैगजीन। तो फ्रेंड्स, जो छायावादोत्तर काल की जो पत्रिका है वह आपकी कादम्बिनी है, तो इसका सही जवाब होगा कादम्बिनी। ठीक है, आपके सामने दूसरे नंबर का सवाल है नमक का दरोगा। ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है फ्रेंड्स। आपको पता होगा नमक का दरोगा आपके पेपर में कई बार, कम से कम चार से पाँच बार ये रिपीट हो चुका है। ठीक है, कि नमक का दरोगा की कहानीकारक है, यानी नमक का दरोगा की कहानीकारक कौन है, जिसका ऑप्शन है जैनेन्द्र कुमार, जयशंकर प्रसाद, मुंशी प्रेमचंद या महादेवी वर्मा। तो फ्रेंड्स, जिस प्रश्न का आंसर आपको पहले से आ रहा है उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। ठीक है, तो नमक का दरोगा के कहानीकारक कौन है, तो मुंशी प्रेमचंद्र ने नमक का दरोगा लिखा है। आपके सामने अगला सवाल है कि इंदुमती कहानी के लेखक है। आपको बताना है कि जो इंदुमती है उस कहानी के लेखक कौन है, जिसका ऑप्शन है चंद्र शर्मा या गुलेरी, रामचंद्र शुक्ल, किशोरी लाल गोस्वामी, लाला भगवान दीन। तो फ्रेंड्स, जो इंदुमती जो कहानी है इसके जो लेखक है किशोरी लाल गोस्वामी है, तो इसका सही जवाब होगा किशोरी लाल गोस्वामी। आपके सामने ये अगला नंबर है कि हिंदी का प्रथम उपन्यास माना जाता है। बीबीआई प्रश्न है फ्रेंड्स, ये आपके प्रश्न पत्र में 2023 में हंड्रेड परसेंटेज छपेगा कि हिंदी का प्रथम उपन्यास माना जाता है, जिसका ऑप्शन है चित्रलेखा को, परीक्षा गुरु को, टेढ़े मेढ़े रास्ते को या गोदान को। तो फ्रेंड्स, इस सवाल का आपका सही जवाब होगा परीक्षा गुरु को। जो परीक्षा गुरु है फ्रेंड्स, इसको प्रथम उपन्यास माना जाता है। ठीक है, आपके सामने यह पांचवा नंबर का सवाल है, अंधेरी नगरी किस विधा की रचना है। ठीक है, अंधेरी नगरी जो है किस विधा की रचना है, जैसे आपका ऑप्शन है यात्रा वृत्त है, एक नाटक है या उपन्यास है या कहानी है। तो फ्रेंड्स, आप बताएं कमेंट में कि अंधेरी नगरी किस विधा की रचना है। तो फ्रेंड्स, इसका सही जवाब होगा कि जो अंधेरी नगरी है एक नाटक है, तो इसका सही जवाब आपका होगा बी, कि अंधेरी नगरी किस विधा की रचना है फ्रेंड्स, तो एक नाटक है। ठीक है, आपके सामने जो अगला नंबर का सवाल है, कलम का सिपाही, वीवीआई प्रश्न फ्रेंड्स, आपके बोर्ड के एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुका है। आप प्रश्न पत्र देखेंगे तो जरूर ये सवाल आपको कई बार मिला होगा कि कलम का सिपाही किस साहित्यकार की जीवनी है। ठीक है, आपको बताना है कि कलम का जो सिपाही है किस साहित्यकार की जीवनी है, जिसका ऑप्शन है जयशंकर प्रसाद, रामवृक्ष बेनीपुरी, महादेवी वर्मा या मुंशी प्रेमचंद्र। तो फ्रेंड्स इसका आपका सही जवाब होगा कि मुंशी प्रेमचंद्र की कलम का सिपाही साहित्यकार हैं। ठीक है, तो आपके सामने जो अगला नंबर का जो सातवें नंबर का सवाल है, सरस्वती वीवीआई प्रश्न। जितने भी प्रश्न लिए हैं फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कितना इंपॉर्टेंट है और यही हूबहू प्रश्न फंसेगा। आपको स्क्रीनशॉट करके board exam आपका हो जाएगा तो आपको सभी सवाल दिखाएंगे कि देखिए हमने आपको board exam होने से पहले ही आपको ये सभी प्रश्न करवा चुके थे। ठीक है, सरस्वती पत्रिका के जो संपादक है कौन थे? महावीर प्रसाद द्विवेदी, जयशंकर प्रसाद, विष्णु प्रभाकर या मुंशी प्रेमचंद। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा आपका महावीर प्रसाद द्विवेदी। सरस्वती पत्रिका के जो संपादक थे महावीर प्रसाद द्विवेदी थे। ठीक है, आपका अगला नंबर का सवाल है जो आठवां नंबर का है, हिंदी का प्रथम समाचार पत्र कौन सा था? वीवीआई प्रश्न फ्रेंड्स आपके एग्जाम के लिए। ठीक है, बोर्ड में हूबहू सब छपेगा ये प्रश्न, देखिएगा। हिंदी का प्रथम समाचार पत्र कौन सा था? कवि वचन सुधा, उदंत मार्तंड, समझदारी, हरिश्चंद्र पत्रिका। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा उदंत मार्तंड। तो हिंदी का जो प्रथम समाचार पत्र था आपका उदंत मार्तंड था, तो इसका सही जवाब होगा आपका बी। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। नौवां नंबर का सवाल है, रीति मुक्त कवि है, इसमें से बताना है कि जो रीति मुक्त कवि कौन है? आलम है, मतीराम है या पंत है या प्रसाद है। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का आपका सही जवाब होगा आलम। आलम जो है इसमें से रीतिमुक्त कवि हैं। ठीक है, आप याद रखिएगा जो आलम है क्या है, रीतिमुक्त कवि हैं। आपके अगला नंबर का जो दसवां नंबर का सवाल है, छायावादी काव्य का काल माना जाता है, यानी छायावादी काव्य जो है उसका समय कब माना जाता है? आपका ऑप्शन 1919 से लेकर 1938, 1842 से लेकर 1890, सोलह सौ तिरालीस से लेकर अठारह सौ अड़सठ, अठारह सौ अड़सठ से लेकर या उन्नीस सौ। तो इसमें से सही जवाब फ्रेंड्स क्या होगा आपका? तो इसका सही जवाब होगा ए। छायावादी काव्य का जो समय माना जाता है 1919 से लेकर 1938 के बीच माना जाता है। ठीक है, आपके सामने जो अगला नंबर का सवाल है आपका, देखिए यहाँ पे कि संचारी भावों की संख्या है, यानी संचारी भाव की संख्या कितनी है, जिसका ऑप्शन है सत्ताईस है, उनतीस है, पैंतीस है या तैंतीस है। संचारी भावों की जो संख्या है आपकी तैंतीस है, तो इसका सही जवाब होगा तैंतीस। चलिए ठीक है, बारह नंबर का सवाल देखते हैं। छंद में प्रयुक्त अक्षर को कहते हैं, यानी छंद में जो अक्षर प्रयुक्त होता है उसे हम क्या कहते हैं? उसे व्यंजन कहते हैं, चरण कहते हैं, वर्ण कहते हैं या मात्रा कहते हैं। तो छंद में प्रयुक्त अक्षर को क्या कहते हैं फ्रेंड्स? तो उसको हम वर्ण कहते हैं। तो इसका सही जवाब होगा वर्ण। छंद में प्रयुक्त होने वाले अक्षर को हम वर्ण कहते हैं। चलिए अगला नंबर का सवाल है जो तेरह नंबर का है आपके सामने, निष्कपट शब्द में उपसर्ग है। देखिए फ्रेंड्स, निष्कपट है, इसमें आपको उपसर्ग बताना है। उपसर्ग का मतलब होता है कि जो कोई शब्द देता है उसके प्रारंभ में कौन सा शब्दांश लगा होता है उसे हम उपसर्ग कहते हैं। अब उपसर्ग में देखिए आपका ऑप्शन है निस, निस, देखिए यहाँ पे आधा सा है, यहाँ निस है या निस है, तो इसमें से कौन सा होगा? देखिए फ्रेंड्स, इस तरह ऑप्शन देखेंगे तो आप कंफ्यूजन हो जाएंगे। तो देखिए निष्कपट में देखें निस प्लस कपट होता है, तो इसका सही जवाब होगा सी। निष्कपट में कौन सा उपसर्ग है फ्रेंड्स? तो आपका निस है, ठीक है। तो इस प्रश्न का आपका सही जवाब होगा सी। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपके नाम आपके सामने चौदह नंबर का है कि कृत प्रत्यय किन शब्दों के साथ जुड़ते हैं, यानी कृत को हम किस किन शब्दों के साथ जोड़ते हैं? संज्ञा के साथ जोड़ते हैं, सर्वनाम के साथ जोड़ते हैं, विशेषण के साथ जोड़ते हैं या क्रिया के साथ में। जो कृत होता है फ्रेंड्स, देखिए आप इसको कैसे याद रख सकते हैं। जो कृत है, कृत से आप याद रख सकते हैं क्रिया, कृत से क्या याद रखेंगे? क्रिया। और किसके साथ जुटेगा? आपकी क्रिया के साथ जुड़ता है, तो इसका सही जवाब होगा डी, ठीक है। आपका अगले नंबर का सवाल है जो पंद्रह नंबर का है कि चौमास में समास है। देखिए फ्रेंड्स, आप किसी भी समास का विग्रह करना चाहते हैं तो आप तुरंत उसका आंसर बता सकते हैं। देखिए चौमास का जब समास विग्रह करेंगे तो होगा चार माहों का समूह, ठीक है। चौमास का हो जाएगा चार माहों का समूह, ये मास मतलब महीना होता है, तो चौमास में समास है, क्या होगा आपका? द्वंद्व, कर्मधारय, द्विगु, तत्पुरुष। देखिए अब यहाँ पे आपको बताते हैं चौमास का है तो चार माहों का समूह। जब संख्या आता है किसी शब्द के प्रारंभ में, यदि संख्या आ रहा है तो वह हमेशा द्विगु होता है समास। तो कौन सा होगा? सी वाला ऑप्शन सही होगा। अब इसको ट्रिक से कैसे याद रखेंगे फ्रेंड्स? देखिए जो चौमास है चार माहों का समूह है, तो चार स्टार्टिंग में आ रहा है ना, तो चार एक संख्या है, संख्या से क्या होगा? द्विगु। और द्विगु कैसे याद रखेंगे? द्वंद्व और द्विगु में बहुत कंफ्यूजन होता है। द्विगु को आप याद रखिएगा फ्रेंड्स, देखिए द्विगु मतलब दो याद रखिएगा, और दो क्या है आपका? संख्या है। द्विगु माने दो, दो से याद रखिए संख्या है दो, और जिसमें संख्या आएगा वो कौन सा समास होगा आपका? द्विगु समास होगा। इस ट्रिक को आप एक दो बार बोलेंगे, जैसे तिरंगा हो गया, त्रिभुवन हो गया, इस तरह आएगा, ठीक है। तो आप उसमें आप द्विगु समास ही लगाइएगा जिसमें आपका प्रारंभ में क्या है, एक संख्या है, ठीक है। आपका अगला नंबर का सवाल है सोलह नंबर का कि पाप पुण्य में समास होता है। देखिए पाप पुण्य, ठीक है, भाई और बहन, इस तरह आपका जो यहाँ पे लगा होता है चिन्ह, इस चिन्ह यदि कोई दो शब्द है, जैसे यहाँ पे दीन और रात, इसके बीच में ये लगा है ना चिन्ह, यदि ये चिन्ह आता है तो वो जो समास होता है आपका हमेशा द्वंद्व समास होता है। इसका सही जवाब क्या होगा आपका? द्वंद्व समास। तो पाप पुण्य में समास होता है द्वंद्व, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स, आपको ट्रिक से बताएं, द्वंद्व को पहचाना और द्विगु को पहचानना। आप यदि आप ध्यान से देखे होंगे तो आपका समा समास से किसी प्रकार संबंधित सवाल आता है तो आप हमेशा सही करके आएंगे, ठीक है। चलिए सत्रह नंबर का सवाल देखते हैं। आपके सामने सत्रह नंबर का है कि प्रस्तर का तद्भव होगा, ठीक है। अब प्रस्तर का आपको तद्भव बताना है। ऑप्शन है पाथर होगा, पत्थर होगा, पत्थर होगा या पत्थर होगा। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ प्रस्तर का तद्भव होगा, तो इसका प्रस्तर का तद्भव क्या होगा फ्रेंड्स, तो आप बताएं कमेंट बॉक्स में। तो इसका सही जवाब होगा आपका पत्थर। तो इसका सही जवाब क्या होगा फ्रेंड्स, प्रस्तर का तद्भव क्या होगा, पत्थर होगा। आपके सामने जो अट्ठारह नंबर का सवाल है, देखिए यहाँ पे कि हल्दी शब्द का तत्सम है, हल्दी का तत्सम बताना है। आपका ऑप्शन है हल्दी होगा या हरिद्रा होगा या हल्दिका होगा या हाद्रिका होगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा हरिद्रा, ठीक है। इसको आप सही से याद रखिए फ्रेंड्स, ये जो प्रश्न करा रहे हैं आपके बोर्ड के एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुके हैं, ठीक है। या आपके 2023 में जो हिंदी का पेपर होगा उसमें हंड्रेड परसेंटेज यही सब सवाल छपेंगे कि हल्दी शब्द का तत्सम होगा तो हरिद्रा होगा, ठीक है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। उन्नीसवां नंबर का सवाल है कि आम का पर्यायवाची है। अब यहाँ ऑप्शन है क्षीर होगा, रसाल होगा, दुग्ध होगा या अंबर होगा। आम का जो पर्यायवाची है फ्रेंड्स उसे हम क्या कहते हैं, रसाल कहते हैं, ठीक है। आम का पर्यायवाची क्या होगा, रसाल होगा। आपका अगला सवाल है बीस नंबर का कि पक्षी का पर्यायवाची होगा। इसमें ऑप्शन है खग, बादल, पयोद, जलज। देखिए फ्रेंड्स, आप पक्षी का हमेशा कहते हो खग खग इस तरह बोलते होंगे, तो पक्षी का पर्यायवाची क्या होगा आपका, खग होगा। तो इसका सही जवाब होगा खग। फ्रेंड्स यहाँ पे आपके मोस्ट हिंदी के 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराए हैं और फ्रेंड्स आप पेपर में देखिएगा कि हूबहू जितने भी प्रश्न कराए हैं इन्हीं सभी प्रश्नों में से आपके बोर्ड के एग्जाम में सभी सवाल छपेंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।